Film industry में जहां हर एकектор अपने बच्चों को एक्टिंग में ही लौच करने में लगा हुआ है वहीं इसी film industry में कैसा एक्टर भी है जिसने अपनी बेटी को actor नहीं बनाया बल्कि देश की सुरक्षा के लिए इंडिन defence force में भरती करा के real hero बनाया है कौन है वो एक्टर जिसने अपनी बेटी को डिफेंस फोर्स में भरती करा दिया दरसल उत्तर प्रदेश के अब इनेता से नेता बने रवी किशन की 21 साल की बेटी इशिता शुकला ने अगनी वीर स्कीम के तहत डिफेंस फोर्स में शामिल होकर अपने पिता का सीना चोड़ा कर दिया है लोग इशिता के इस फैसले और हुनर की तारीफ करते ठक नहीं रहे खास बात यह है कि इशिता एक NCC कैडर रह चुकी है और साल 2022 में उन्हें NCC के ADG Award of Excellence से सम्मानित भी किया गया था साथ ही उन्हें करनल रज वर्दन सिंग राठोर ने Best Cadet का Award भी दिया था आपका रविकिशन की बेटी के इस डिसीजन के बारे में क्या कहना है कमेंट सेक्शन में जरूर लिखेगा एक बार फिर से सोशल वीडिया पर एक मा की ममता से भरा खुबसूरत वीडियो लोगों को बहुत भावुक कर रहा है जिसमें कोई इंसान नहीं है बलकि है एक गाएं पर ऐसा क्या खास है इस वीडियो में गाएं इस जानवर भी अपने दर्द और खुशी को बयान करते हैं जो इस वाइरल वीडियो में साफ साफ देखा जा सकता है दरसले गाएं ने जैसे अपने बच्चे को जनम दिया तबी दो बंदों ने आकर उसकी मदद की और गाएं के बच्चे को कपड़े में लपेटा और उसे साफ किया जिसे देख कर गाएं पूरी तरीके से भावुक हो उठी और उसकी आँखों से आसू निकलने लगे वो गाएं भले कुछ बोल ना पा रही हो लेकिन जिस तरह से वो गाएं उस बंदे को अपनी जीप से सहला कर अभार जता रही थी उस गाएं के इस अंदाज ने लोगों का दिल जीत लिया वैसे गाईस गाएं के इस भावुक अंदाज को देख कर आपको कैसा फील हो रहा है कोमेंट सेक्शन में जरूर लिखेगा प्यार कब कहां और किस से हो जाए ये कहां नहीं जा सकता ये ना रंग देखता है ना रूप देखता है और ना ही सरदों को देखता है PUBG खेलते खेलते भारत के नोईडा में रहने वाले सचिन से मिली थी धीरे धीरे चैट के जरीए उनकी रोज आपस में बात होने लगी और बात प्यार में बदल गई फिर क्या था? सीमा पर सचिन के प्यार का जुनून कुछ इस कदर चड़ा हुआ था कि सीमा ने सारी सीमाई ही पार कर दी वो अपने चार बच्चों को लेकर पहले नेपाल गई और फिर नेपाल से इल्लीगली बोर्डर पार करके सचिन से मिलने इंडिया चली आई यहीं नहीं सीमा और सजिन पिछले एक महीने से साथ रह रहे थे लेकिन दिल्ली पुलिस को मिली एक टिप के वज़े से ये मामला सामने आया और पुलिस ने दोनों को हिरासत में ले लिया गाई इस प्यार की हद तक तो ठीक है लेकिन कोई इनसान हमारे देश में इतनी असानी से चलाए ये हमारे लिए चिंता का विशा है